पहले चरण के चुनाव को लेकर लगातार बिहार में जनसभा पर जनसभा हो रहा है, चाहे एनडीए के तरफ से हो या फिर महागठबंधन के तरफ से। 2024 के लोकसभा चुनाव की अलग अब बिगुल बज चुकी है और सभी नेता चुनाव प्रचार में लग गए हैं, क्षेत्र में दिखाई दे रहे हैं और खूब जोर शोर से प्रचार कर रहे हैं, चाहे तेजस्वी प्रसाद यादव हो, मुकेश सहनी हो। और इसी बीच हम बात करेंगे gaya loksabha क्षेत्र की, जहां से एनडीए के प्रत्याशी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi हैं, यानी कि बीजेपी इस बार वहां से जो टिकट है Jitan Ram Manjhi को दिया है एनडीए ने, और Jitan Ram Manjhi Gaya से चुनाव लड़ रहे हैं। और आज Jitan Ram Manjhi के प्रचार में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan पहुंचे। देखिए, chirag paswan जैसे ही पटना से Gaya के लिए रवाना हुए कि रास्ते में चिराग का जोरदार स्वागत किया गया और जब Gaya में chirag paswan पहुंचे तो हजारों की भीड़ chirag paswan के जितने चाहने वाले हैं, चिराग को जितने सुनने वाले हैं, सभी लोग वहां पहुंच गए थे। और जैसे ही chirag paswan पहुंचे कि उनके जनसभा में जो भीड़ थी चिराग को देखने के लिए बेकाबू हो गई। देखिए, इस बार पहले चरण का जो चुनाव है 19 अप्रैल को है और चार लोकसभा का है, Gaya, औरंगाबाद, नवादा और जमुई। चारों लोकसभा में महागठबंधन हो या फिर एनडीए, प्रचार प्रसार जोर शोर से हो रही है। तेजस्वी यादव भी प्रचार में जुटे हैं, मुकेश सहनी भी उनके साथ में दिखाई दे रहे हैं और एनडीए में भी लगातार चुनावी प्रचार शुरू है। चिराग का जलवा बिहार में क्या है आप सबों को मालूम है कि chirag paswan युवा के पसंदीदा नेता हैं और चिराग में जो अभी के मौजूदा बिहार की राजनीति है उसमें chirag paswan का कद काफ़ी बढ़ गया है, चिराग की पॉपुलैरिटी भी बढ़ी है। और इसी बीच जब चिराग Gaya में पहुंचे तो जो भीड़ है चिराग को देखने के लिए पहुंच गई। हजारों की संख्या में लोग chirag paswan को सुनने और देखने के लिए पहुंचे। chirag paswan जिस तरीके से जोरदार भाषण एनडीए के पक्ष में दिए, चिराग ने साफ तौर पर कहा कि तीसरी बार भी भाजपा का सरकार आ रहा है, अब की बार 400 पार। chirag paswan पूरी तरीके से एक्शन मोड में है, चुनावी मोड में है। लगातार अपडेट देना, Bihar Ek Soch पर बने रहे। धन्यवाद।